तो अब मैं एक नमबर बताती हूँ सरकस का एक कलाकार एक 20 मीटर लंबी दोर पर चर रहा है जो अच्छी तरह से तनी हुई है और भूमी पर सीधे लगे खंबे के सिकर से बंधा हुआ है सरकस का एक कलाकार 20 मीटर लंबी दोरी पर चर रहा है और जो यदि भूमी के साथ डोर पर बनाया गया कौन 30 डिग्री का होता है यानि जो यहाँ पर कौन बन रहा है वो 30 डिग्री का है डोरी पर वो चल रहा है और भूमी के साथ डोरी का जो जुकाव है वो 30 डिग्री का है ये 90 डिग्री है तो खंबे की उचाए ग्याद किजी यानि ये भी हमें ग्याद करना है तो पहले हम लोग फीगर बना लेंगे बी ए या तीज दिली का कौन बन रहा है सी और ये बीस मीटर है यानि हमारे पास दिया हुआ है ए सी बी बरावर तीस दिग्री और ए सी बरावर बीस मीटर दिया हुआ है अब हमें ए भी निकालना है ए भी यानि खंबे की जो उचाए है वो ग्याद करना है तो हमें देखना होगा कि ये मैट कौन थिटा का यूज करके ये मैट बनेगा तो हमारे पास दिया हुआ है ए सी दिया हुआ है यानि है ए डिया हुआ है यानि हमें लम निकालना होगा यानि पी निकालना होगा तो हम देखेंगे किस theta में P और H एक साथ है यानि कौन theta ऐसा है जो P अनुपात H का मान है तो मैंने पहले ये बताया था कि sin theta बरावा लंबटेकन यानि P by H होता है तो ये जो math है वो P by H के प्रयोक से बनेगा तो sin और 90 degree के अलावा जो कौन है 30 degree उसका हम मान लेंगे यानि sin 30 degree sin 30 degree बरावार होगा P by H यानि लंग A B और H होगा A C और sin 30 degree का मान बताया था एक बटे दो तो यहां हो जाएगा एक बटे दो A B तो निकालना है हमें और यह हमारे पास बीस मिटर अब हम लोग cross multiplication करेंगे 20 और 2 A B यह जो 2 है यह गुना में है तो यह इधर भागा में आ जाएगा A B यानि 10 A B बराबर 10 मिटर होगा से अत्त खंबे की उच्छाए बराबर 10 मिटर हो गया तो यह एक नमबर का में था अग दो नमबर में आते हैं आदी आने से एक पेर तूट जाता है और तूटा हुआ भाग इस तरह मूंच जाता है कि पेर का सिखर जमिन को छूने लगता है मतलब एक पेर है जो मने पेर है वो तूट जाता है यानि आधा उसका भाग जो है वो तूट जाता है और पेर का जो तूटा हुआ भाग है वो सिखर पढ़ा जाता है यानि जमिन को छूने लगता है तो इसके साथ वो 30 तीरा कौन बनाता है यानि जमिन के साथ जब वो जहां पेर का सीखर जमीन को छूता है वह 8 मिटर है यानि जो पेर से जमीन का जो नाप है वह 8 मिटर है पेर की उचाए ग्याद किजिए मतलब फीगार ऐसे बनेगा यह जमीन है और यह पेर का आधा हिस्टा है यहां से टूटा हुआ है यहां से टूटा हुआ है यहां से टूटा हुआ बाला भागा है बी तब ये भाग ऐसे जमिन को छूने लगता है तो ये भी बी होगा तो जब ये जमिन को छूता है तो यहां 30 डिगरी का कौन बनता है और ये 90 डिगरी का कौन बनेगा तो हमें A, C निकालना है यानि पूरे जो पेट की उचाहिए है वो गयाद करना है तो पहले हम लोग A, C निकालेंगे इसके लिए यहां दिया हुआ है 8 मीटर लिख लेंगे क्या क्या हमारे पास दिया हुआ है A, C निकालना है तो A, C निकालने के लिए हम लोग देखेंगे क्या क्या हमारे पास है A, B दिया हुआ है यानि B, A, C निकालना है यानि हमें लंब निकालना है, P निकालना है तो हम देखेंगे कि किस ठीटा में P और B एक साथ है तो यहां मैंने बताएटा कि 10 ठीटा बराबर होता है P बाई B तो हम लोग 10 ठीटा का उपयोग से बनाएंगे यह मैज़ अब देखेंगे यहां 30 डिगरी है यह डिगरी का लावा जो एक कोन है उसका माल देंगे यानि 10 ठीटा का मान होता है P बाई B यानि P है A C और B है बेस है A B 10 ठीटा का मान वान बाई रूट 3 A C तो हम लोग निकाल रहे हैं और A भी है 8 अब क्रॉस मल्टिपिकेशन करेंगे 8 अब रूट 3 A C यानि रूट 3 इधर आ जाएगा गुना में भागा में आ जाएगा A C अब लोग हम A C को ऐसे ही छोड़ देंगे अब आएंगे अब हम लोग निकालेंगे B C B C निकालेंगे यानि ये पोर्शन निकालेंगे B C तो हम लोग यहां लिखते हैं B C निकालना है तो जो B C है यही टूटके यहां गिर गया है जो यह मतलब P है वो जब गिरा तब यह P मतलब यह P था जब यह जमीन कोच हुआ तो यह H में बदल गया तो हम लोग हमारे पास A B दियावा है यानि बेस दियावा है और हमें निकालना है H तो हम लोग देखेंगे कि इस थीटा में B और H एक साथ है तो हम लोग देखते है कॉस में है तो कॉस लेंगे और यहां 30 दिगरी है तो 30 दिगरी A B यानि बेस और H यानि B C H B C कॉस 30 दिगरी का मान होगा रूट 3 बाइ 2 और हमारे पास A B है तो 8 मीटर 8 और B C यह B C, B C ही रहेगा क्योंकि B C हमारे पास नहीं है हम ही निकाल रहे है अब क्रॉस मल्टिफिकरिशन करेंगे तो B C रूट 3 इस उकल 16 अब B C यह गुना में रूट 3 के साथ तो यह भागा में आ जाएगा अब हमें निकालने बोला है पेर की उंचाई यानि B A निकालने बोला है तो अगर हम B C और C A को जोड देंगे तो हमें मिल जाएगा B A तो पहले ही हमने A C निकाल लिया था यहां A C निकाल लिया था और B C निकाल लिया था तो अब हम लोग आसानी से B A निकाल सकते हैं निकाल लिया था यानि B A बराबर A C जोर B C A C निकाल था A रूट 3 जोर 16 रूट 3 अब लोग लोग इसका परिमेकरन करेंगे परिमेकरन यानि जो नीचे रूट 3 है उसको उपर से भी गुना करेंगे नीचे से भी गुना करेंगे यानि अंक्स और हर से रूट 3 को दोनों से गुना करेंगे रूट्ट्री, रूट्ट्री, 24 रूट्री हो गया और यहां 3, 3, 8, 24, यानि 8 रूट्री मीटर, यानि AB का जो उचाई है वो है 8 रूट्री मीटर, झाले हो गया हो गया है